पटना जिले के मनेर प्रखंड के जितनावा गाउं की चंचल पासवान और उसकी बहन इन दोनों के उपर उनहीं के गाउं के चार दरिंदों ने उनके घर के चट पर चड़कर 21, 10, 2012 की रात को तेजाब से हमला किया और बुरी तरह से जखमी किया वज़ा थी इन चार दरिंदों के द्वारा सेक्शुल हरास्मेंट का चंचल के द्वारा विरूध असे हमले का अंतरिम मौावजा 2013 में माननिय सुप्रिम कौट ने 3 लाग रुपे तै किया है उसके पहले अलग-अलग राजो में ऐसीड हमलों की पीडिताओं को बहुत ही कम मौावजा मिलता था जैसे कि बिहार में 25,000 रुपया मौावजा तै था चंचल और उसकी बहन को ऐसीड हमला होने के धाई साल के बाद भी सुप्रिम कौट द्वारा तै अंतरिम मौावजा 3 लाग रुपे नहीं मिला था अंतरिम मौावजे की पूरी राशी मिल सके इसके लिए मैंने अलग-अलग पदाधिकारियों से मिलकर तथा प्रेस कॉंफरेंस आयोजित कर दबाव बनाया साथी सुप्रिम कौट में पियायल दाखिल की ऑनलाइन पिटिशन कर हजारों लोगों का समर्थन जुटाया सामुईत प्रेयायस के कारण राजसरकार पर दबाव बना और 26.8.2015 को राजसरकार के द्वारा चंचल और उसकी बहन को तीन-तीन लाख रुपे का ड्राफ्ट पिया गया यह आज कॉंपनसेशन जो मिला है वो सरकार पर दबाव कैसे बना वर्षा दीदी थी वहीं के द्वारे इतना फैला और दबाव पड़ा और और कोट से दी दबाव हुआ इसलिकर्ण हमें कॉंपनसेशन में विहार पीरित प्रतिकर्ण एश्कीम 2014 के अंतरगत पीरित या पिरिता को थीन लाख रुपे दक हम लोग बेहतर इलाज के लिए दिते हैं पहला चेक हम लोग एक लाख रुपा के दनेया थे और अंतिन जो है दो लाख का हम लोग दनेया है चेक हमें नहीं लगता कि कंफरेशन हमारे लिए काफी है काकि हम दोनों बैहन हैं दो-दो लाख से तो हमारा कुछ नहीं होगा इसने करीब पचास लाख है इससे भी ज्यादा अधीख लग सकता है क्योंकि हमारे अफरेशन एक वार फांच लाख लगते हैं तो कि मेरा तो ही बहुत अफरेशन राखी है वेहतर इलाज के लिए अगर जरूद पड़े तो हम लिए रिकुर्वेट कर सकते हैं किसे कि उसके और इलाज बेतर हो और इतना में नहीं होगा हो तो और भी दिया जाए वीडियो वॉलंडियर्स, Change.org और परिवर्तन केंदर की वेबसाइट्स पर भी लगातार मैंने अभियान चलाया है इसी सामुईक प्रयास का नतीजा था चंचल और उसकी बहन को माननी सुप्रिम कोट के द्वारा ते मुआवजा राशी मिल चुका है मैं वर्शा बिहार से इंडिया अनहट के